डेली कनेडियन न्यूस बुलेटन इन हिंदी एंद उर्दू, अनली अट टेग टीवी टेग टीवी अप्टेट्स यू अबाउट कोरोना सिच्वेशन इन कैनडा एंड अराउंड गलूब कनेडा का भारत की मदद के लिए ओवर फ्लाइट किलियरंस पर पाकस्तान का शुक्रिया पाकस्तान में मौझूद कनेडियन सफीर वैंडी गलूमोर ने ट्वीटर पर शुक्रिया अदा किया पाकस्तान ने अपने हमसाई इंडिया को आकसीजन फराहम करने की पेशकश भी की थी कनेडा भर में कोरोना के बारत तीज़ी से जारी मरीजों की मजबीत आदाद 12,65,320 तक जा पहुची हलाकते 24,450 हो गई वैकसीन के तिज़ारती कावनीन में नर्मी का मतालबा कैनेडा आलमी तिज़ारती तन्जीम के साथ बात चीट में शिर्कत के लिए रजमन्द आलमी सطح पर वैकसीन की पेदवार और तकसीब में तेजी लाने में मदद मिलेगी कनेडियन अपोजिशन जमातों ने कन्सेवेटिव पार्टी का हम मतालबा मुस्तरित कर दिया कन्सेवेटिज ने वजिर आजम की चीफ ओव स्टाफ को बरतरफ करने का मतालबा किया था कैटी टेल फोर डिफेंस कमेटी के सामने पेश होंगी सोशल मीडिया पर पाबंदी टरम ने नया रास्ता अख्तियार कर लिया जाती वेब साइट पर पर पेगमा जारी करने लगे जाती समाजी राप्तों के प्लेट फॉर्म का भी जल्द एलान करने का इरादा रखते हैं कोरोना वैक्सीन के टेक्नालोजी दुनिया में बाटने से मतालिक अमरीकी फैसला वैक्सीन बनाने वाली कमपनियों में हल चल मच गई बाइड इंतिजामिया कोरोना वैक्सीन से पैटेंट प्रोडिक्शन हटाने के लिए मत्तरिक हो गई दुनिया बिर में कोरोना वार्ष से 32,79,000 तम पाउत अमरीका में कोरोना से मरने वालों की कुलतादाद 5,94,006 तक जा पहुँची हैडलाइंज आपने जानी और अब खबरे तफसील के साथ पाकिसान में केनिडा की सफीर ने इंडिया कोरोना से मतालिक इमदादी समान ले जाने वाले केनिडा के जहास को अपनी फजाई हुदूर इसमाल करने की इजाज़त देने पर पाकिस्तान के दफ़तर खारजा का शुक्रियादा किया है मजी चांदे है इस रिपोर्ट में पाकिस्तान में केनिडा की सफीर वेंडी ग्लोमोर ने इंडिया करोना से मतालिक इमदादी समान ले जाने वाले केनिडा के जहास को ओवर फ्लाइट क्लेरंस यानि अपनी फिजाई हुदूत इस्तिमाल करने की इजाज़त देने पर पाकिस्तान के दफ़तर खारजा का शुक्रिया अदा किया है पाकिस्तान में मौजूद केनेडिन सफीर वेंडी ग्लोमोर ने माइक्रो ब्लागिंग वैक साइट ट्विटर पर अपने पैगाम में लिखा इन मुश्किल हालाफ में कैनेडा की तरफ से इंडिया की मदद किये जाने के जमन में ओवर फ्लाइट क्लेरिंस देने पर पाकिस्तानी दफ़तर खारजा का शुक्रिया अदा करना चाहती हूँ याद रहे कि गुजिष्टाहमा इंडिया में करोना के बاعث बनने वाली परेशान कुंसुरते हाल के बاعث पाकिस्तान ने अपने हमसाइ और अक्सिझन पराहम करने की पेशक्ष की थी पाकिस्तान में कैनेडा की सफीर की जाने वाली टूइट पर वीर्णामी सालिफ ने तफसरा करते वे लिखा मौतरमा ये उन पर किसी खिस्म का कोई एहसान नहीं है बलके ये एक अकलमंदाना एकदाम है इंडियन वजारत सहथ की जानेब से जारी आदादों शुमार के मताबिक इंडिया में बुद के रोज 24 गंटों के दौरान होने वाली अमवाद की तादा तीन हजार साथ सो असी है जबके 24 गंटे के दौरान मज़ी 3,82,315 मुस्पत के सी सामने आएं गुजश्चना हफतों के दौरान हर रोज इंडिया में करोना वाइरिस का शिकार होने वाले मरीजों की तादा मुसलसल 3 लाग से जायत रिकार्ड की जा रही है ऑन्टेरियो के प्रीमियर डगफोर करिंटीना की मुद्ध मुकमल होने पर आम जिन्दगी में वापिस आ गए हैं प्रीमियर ने वापिस आते ही विफाकी हकूमत से मतालबा किया है कि ऑन्टेरियो आने वाले तमाम रास्तों को फौरी तोर पर बंद किया जाए क्योंकि अगर ऐसा ना किया गया तो खत्रा है मजीर जानते हैं इस डिपोर्ट में कैनेडा भर में करोना के वार तेजी से जारी कैनेडा भर में करोना के मरीजों की मजमुई तादाद 12,65,320 तक जा पहुँची है जबके हलाकते 24,450 गई जबके 11,51,207 अफराद सहत्याफ हो चुके हैं ऑन्टेरियो सूबे में करोना केसिस की तादाद सबसे ज़्यादा है सूबे भर में करोना वारिस से मतासिर होने वालों की तादाद 4,83,057 तक जा पहुँची है जबके हलाकतों की तादाद 8,187 है प्रेमियर डगफोर्ट करंटीने की मुद्ध मुकामल होने पर आम जिन्दगी में वापस आ गए है प्रेमियर ने वापस आते ही विफाकी हकुमत से मतालबा किया है कि अन्टेरियो आने वाले तमाम रास्तों को फौरी तोर पर बंद किया जाए क्योंकि अगर ऐसा ना किया गया तो खत्रा है कि हम कहीं करोना की च marched में दाखिल ना हो जाए वजीव बराय कामी सलामती बिल बलेयर का कहना है कि प्रेमियर और दीगर आला हुकाम का कहना है کہ اگر ہمیں करोना के खलाव जंग जीतनी हैं तो हमें अपने बॉर्डर्स को मपजीद सखत करना होगा वरना हालात मपजीद खराब हो सकते हैं कैनेडा में करोना وाירस के सबसे जादा हलाकतیں क्यू बैक्ट सुबे में हूई हैं करोना वाइरिस के मजभूई केसिस की तादा 3,55,297 है जबके सूबे में करोना वाइरिस के बाइस होने वाली हलाकतों की तादा 10,964 तक पहुँच चुकी है कैनेजिन सूबे अलबर्टा में केसिस की तादा 2,002,000 से तजावस कर गई सूबे में 2,3,135 अफराद करोना वाइरिस से मतासिल हुए हैं जबके 2,102 अफराद हलाक हो चुके हैं ब्रिटिश कॉलम्बिया में केसिस की तादा 1,335,619 तक पहुँच चुकी है जबके सूबे में करोना वाइरिस से होने वाली हलाकतों की तादा 1,594 है कनेड़ा ने आलमी तिजारती तन्जीम से वैक्सीन के तिजारती राजों की हिफाज़त करने वाले कवानिन को माफ करने के बारे में बादचीत में शामल होने पर रज़ामंदी का इजहार किया है अजई जानते हैं इस रिपोर्ट में कینیڈا نے عالمی تجارتی تنظیم سے ویکسین کے تجارتی رازوں کی حفاظت کرنے والے قوانین کو معاف کرنے کے بارے میں باتچیت میں شامل ہونے پر رضا مندی کا اظہار کیا ہے متعدد دوساز کمپیوں کے مالکان اور کئی عالمی رہنماؤں کا کہنا ہے کہ ان قوانین میں ریایت دینے سے صرف پیداوار میں کمی آئے گی بین الاقوامی وزیر تجارت میری اینجی نے ہاؤس آف کومنس میں سوالوں کے وقفے کے دوران یہ خبر دی کہ کینیڈا کو ریاستہ ہائے متحدہ امریکہ کے ساتھ ہے جس نے بد کے روز یہی بات کی تھی لیکن چوبیس گھنٹوں کے بعد بھی یہ واضح نہیں ہوا کہ آیا کینیڈا امریکی فیصلے کی حمایت کے مکمل اظہار کے باوجود مذاکرات کی میز پر بیٹھنے کو تیار ہے مجاوزہ بات چیت تجارت سے مطالقہ املاک کے حقوق سے مطالق پہلوں یا تی آر آئی پی ایس ترقی پذیر ممالک کے لیے اپنی کوویڈ نائنٹین ویکسین بنانے کے لیے ضروری مہارت ساز و سمان اور اجرہ درامت کرنا آسان بنائے گی تاہم ناقدین وٹو مذاکرات میں اکوسی اتفاق رائے کی ضرورت ویکسین تیار کرنے کی پیچیتگیوں اور دوہ سازی کے کاروباری موڈل کا حوالہ دیتے ہوئے اس خیال کو غلط قرار دیتے ہیں اینجی نے نیو ڈیموکریٹ لیڈر جگمی سنگھ کے ایک سوال کے جواب میں کہا ہم ٹی آر آئی پی ایس سے مطالق عالمی تجارتی مہائدے کے تحت خاص طور پر کوویڈ نائنٹین ویکسین سے مطالق املاق کے تحافظ سے مطالق مذاکرات میں حصہ لیں گے وزیر تجارت نے ٹوئٹ کیا کہ کینیڈا عالمی سطح پر ویکسین کی پیداوار اور تقسیم میں تیزی لانے کے لیے ڈیبلیو ٹی او کی کوششوں کی پھرپور حمایت کر رہا ہے ہم کرونا وائرس سے تیز رفتار عالمی بحالی کو یقینی بنانے کے لیے حل تلاش کرنے اور امریکہ کے ساتھ کام کرنے کے منتظر ہیں कینیڈین وزیرعظم کی چیف آف سٹاف کیٹی ٹیلفورڈ ڈیفنس کمیٹی کے سامنے پیش ہوں گی مزید جانتے ہیں اس ریپورٹ میں कینیڈین وزیرعظم کی چیف آف سٹاف کیٹی ٹیلفورڈ ڈیفنس کمیٹی کے سامنے پیش ہوں گی حضب خلاق کی جماعتوں نے وزیرعظم جیسٹین ٹوڈو کی جانب سے کینیڈا کے سابق آلہ فوجی کے خلاف شکایت کے معاملے پر اپنے چیف آف سٹاف کو برطرف کرنے کے لیے کنزرویٹیف کی کال کو مسترد کر دیا ملک کے سابق آلہ فوجی کمانڈر کے خلاف جنسی بد انتظامی کیس پر ایک خاتون نے جمعیرات کے روز ریٹائر جنرل جانتھن وینس پر ذاتی زندگی اور طرز عمل کے بارے میں تازہ الزامات آئیت کیے کیٹی ٹیلفورڈ نے دوہزار اٹھارہ میں سابق دفاعی چیف جانتھن وانس سے مطالق کسی شکایت کے بارے میں بتایا تھا اس کے بعد کیٹی ٹیلفورڈ کو اپنی ملازمت سے ہاتھ دھونا پڑا تھا جیسٹن ٹوڈو نے یہ کہتے ہوئے ٹیلفورڈ کا دفاع کیا ہے کہ ان کے دفتر میں کسی کو نہیں معلوم تھا کہ یہ معاملہ می ٹو نویت کا ہے مزید یہ کہ انڈی پی نے کہا کہ وہ ٹیلفورڈ کو اس بارے میں گواہی دیتے ہوئے سننا چاہتے ہیں ڈانلڈ ٹرمپ پر سوشل میڈیا پر پابندی برقرار رکھے جانے کے بعد وہ اپنی ذاتی ویب سائٹ پر پیغمات جاری کرنے لگے ہیں مزید جانتے ہیں اس ٹیپورٹ میں سابق امریکی صدر ڈانلڈ ٹرمپ نے ذاتی ویب سائٹ پر اپنے پیغمات جاری کرنا شروع کر دیا ہے तफसिलात के मताबिक डानल्ड ट्रम्प पर सोशल मीडिया पर पाबंदी बर करार रखे जाने के बाद वो अपनी जाती वाब साइट पर पहामाज जारी करने लगे हैं अधर अमरीका में ट्रम्प पर सोशल मीडिया की पाबंदी बर करार रखे जाने के फैसले पर नई बहस शुरू हो गई है। रिपॉबिकन सैनिटर्स ने साबक अमरीकी सदर पर पाबंदी को बत्तर फैसला करार दे दिया। ख्याल रहे कि गुजशता रोज फैस्बुक, ट्विटर और इंस्टरग्राम ने साबक सदर पर पाबंदी का फैसला बर करार रखा। पाबंदी का फैसला फैस्बुक के तश्कील करदा बोर्ड अरकान ने किया। ट्रम्प पर पाबंदी 6 जनवरी को हामियों की जानब से कांग्रेस पर हमने के बात लगाई गई थी। फैस्बुक बोर्ड का कहना था कि साबक सदर ने अपनी पोस्ट सेहामियों को तश्चदुद पर रुकसाया और तश्चदुद का मुम्किना महाल तश्कील दिया। फैस्बुक बोर्ड में सहाफी, वकला, स्यासतदान और मुक्तलित तन्जीमों के कारकुनान शामिल थे। फैस्बुक इंस्ट्राग्राम पर ट्रम्प की पाबंदी खतम करने का जायजा आएंदा 6 माह में लिया जाएगा। दूसी तरफ टरम्प ने अपने उपर समाजी राप्तों की वेबसाइट की पाबंदी पर शदी तन्कीद की। उन्हों ने अपने बयान में फैस्बुक, गूगल, टुइटर को करप्ट परार दे दिया। टरम्प ने अपने वेबसाइट शुरू करने का भी एख़ानी वेबसाइट पर जारी पगामाद उनके चाहने वाले समाजी वेबसाइट्स पर शेयर करने लगे हैं। पार प्लापोर्म का भी जल्ड ऐलान करने का इरादा रखते हैं, करोना वैक्सीन की टेकनलोजी दुनिया भर में बाचने से मतालिक अमरीकी फैसले ने वैक्सीन बनाने वाली कमपनियों में हलचल मचा दी है मजी चांदे हैं इस रिपोर्ट में करोना वैक्सीन की टेकनलोजी दुनिया भर में बाचने से मतालिक अमरीकी फैसले ने वैक्सीन बनाने वाली कम्टियों में हलचल मचा दी है तफसिलात के मताबिक अमरीका करोना वबा के खात्मे के लिए दुनिया में वैक्सीन की आसान रिसाई के लिए कोशान नजर आ रहा है बाइडन इन्तिजामिया करोना वैक्सीन से पैटेंट प्रोटेक्शन हटाने के लिए मतहरिक हो गई अम्रेकी नमाइन दे तिजारत कैतरीन ताइण ने डव्यू टी ओ के बंद कमरा इघाए की बारऑ के लाखते होगी, डव्यू ती ओ के तहत, वैक्सीन से पैतटन्ट प्रोटेक्शन अर्जी तौर पर हटाई जाए। कैथरीन ताई का कहना था कि करोना वैक्सीन की टेक्नलोजी बाठने का फैसला दुनिया से करोना के खात्मे के लिए किया गया है इस एक्दाम से हर मुल्क वैक्सीन तैयार करके शेहियों को लगा सकेगा दुनिया सहत के बहरान से दो चार है हमें गायर मामूली एक्दामात करना होंगे अमरीकी नमाइंदे तिजारत ने कहा कि बाइडन इंतिजामिया चाहती है कि दुनिया के हर शख्स के लिए वैक्सीन मैसर हो ताहम दूसी तरफ करोना वैक्सीन बनाने वाली इंडस्ट्री ने बाइडन इंतिजामिया के फैसले की शदीद मुखालपत की है अमरीकी फार्मसिटिकल मैनिफेक्टर्स का कहना है कि करोना वैक्सीन की तैयारी एक पेचीदा मौमला है इस फैसले के बाद अमरीका में वैक्सीन बनाने वाली कम्पनियों के शियर्स भी गिर गए हैं फाइजर बायो एंटेक और दीकर वैक्सीन मैनिफेक्टर्स के शियर्स के किमतों में कमी देखी गई आलमी वबा करोना वारिस के सबब दुनिया में 15 करोड 66 लाग 18,000 से जाएद अफराद मुतासर और 32,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000, हो चुके हैं दुनियाबर में करोना से सहत्याब होने वालों की तादा 13 करोट 4042 перек 2 हजार से जाइख और पाल केस्ज की तादा unkbor और करोट 93 सादा की 100 हजार से जाइख है अमरीका में करोना से मरने वालों की कुल तादा 5,94 जज़ 6 तक पहुँच गई है जबके 3,39,79,132 मतासिर हैं भारत में करोना से मतासिर अफराद की तादा 2,14,85,000 से जायत है और 2,34,171 अफराद जान की बाजी हार चुके हैं ब्राजील में करोना से मतासिर अफराद की तादात 1,50,9,000 से जायत हो गई है और 4,17,000 से जायत अफराद हलाक हो चुके हैं फ्रांस में 57,28,000 से जायत अफराद मतासिर और 1,58,50 अफराद जान की बाजी हार चुके हैं रूस में 48,55,000 से जायत अफराद करोना वारिस से मतास हो चुके हैं और अमवाद की मच्मुई तादाद एक लाग बारा हजार दो सो चालिस है तुर्की में करोना वाइरस से अमवाद 42,187 तक जा पहुंची है जबके केसिस 49,777,982 हो चुके हैं साओधी अरब इसी फैरिस में 43 वे नंबर पर पहुंच चुका है जहां करोना अगसान स्टूडियो से फिल वक्त इतना ही मजीद खबरों अपडेट्स के लिए देखते रहे हैं टैग टीवी डैली कनेडियन न्यूस बुलेटिन इन हिंदी एंद उर्दू अनली अट टैग टीवी टैग टीवी अप्टेट्स यू बाओ करोना सिट्वाशन इन चानदा और आंड गलूब